दोस्तो आज आपको A49 वीडियो को मिले गा जिन्हों की नाम है निमयो और उसी मेजन्मेट्बड आज मैं आपको काटिंग दीखाऊंगी पहले आप लोग मेजन्मेंट देखते में अबाइव के साथ awake जुरूर प्ल hm निम्मो और उन्हाज में जो काटिंग दिखाऊंगी पहले आप लोग मेजरमेंट देखते हैं उनका प्लाउस के लंबा ही 16 जब 16 लंबा होगा इसके साथ को वाने चुलूर प्लाउस करना है और उनका जो हाइड है ना 5 तो इस measurement पर उनको single बराबर नहीं हो आई उसी ही साथ से आपको measurement लेकिए बिलकुल यहां पर देखिए विल्टुल यहां से आपको measurement लेना है, wash point अबका कीतना है तो जितना आपकी wash point भी ही नहीं, आपको उसी ही आपके पर लेना है अगा ब πल्षपवेंट बराबर नहीं होगा, तो इसमें जो दिक्कथ हुआ है हमेशा ही आपका यह दिखत होगा आप लाउस पहने के बाद आपका बाश्पॉइंट उपर चरनी लगे जा और दूसरा घंसे यहां पर क्या हुआ है बाश्पॉइंट की नीचे जो फेबरिक आप में रखा ना बैल्ट के उपर जो फेबरिक रखा मैं आपको दिखाते हूं इसमें यहां तक यह बाश्पॉइंट है देखे इसमें थोरा सा मैं आपको समझाते हूं देखें रहे गया है देखें शोला सही जो फेबरिक यहां पर रहे गया है इसमें फेबरिक जादा नहीं रहे ना है जितना आपको चाहिए उतना ही लेना है हाल का दो तिन सू ज़्यादा होने से कोई दिक्कत नहीं होगा लेकिन जब बहुत ज़्यादा फेबरिक इसमें आपका रहेगा ना उस टम पर आपकी ब्लाउस पर दिक्कत होगा पहनने के बाद आपका इस सेट पर लूजिंग जब आपको बाराबर रखना है इसमें आपको हामेशा रखना है यह अगर बराबर नहीं कोशिश कीज़ेगा इसमें आपका बिल्कूर फिटिंग्स रखने के लिए जब इसमें फिटिंग्स होता है है ना उस टैम पे आपका अगर बाश्पायन थोड़ा बहुत कम जदा होता भी है ना कि भी कोई दिक्कत नहीं होगा अपका यहां से फेवरिक है उपर की तरब करने का कोई रस्ता ही नहीं मिलेगा क्योंकि इसमें आपका पूरा फीटिंग से खिशाप रहेगा तो जिसके कर जादा डीपने को काटिंग करते टाइम और शीलाई के टाइम अगर फुडा बहुत ध्यान रखते हो ना उस टैम पे आपकी ब्लाॉस का शोडर कभी भी नहीं गिरगा और आर्म होल पे आपका रिंकल्स कभी भी नहीं होगा सही तरीका आगर आपको पता होगा ना तब आर निन्हें तो ये ब्लॉम स्टेजर्ट कर लिए आब इसको कैसे ठीक करना है ये ठीक करने के लिए पूरा के आना है जो अपने सिलाई के आना है दोबरा से बैल यहां पर सिलाई कर दिजेगा मैं जब आपको स्लाइड दीखाऊंगे तो आपको दोबरा से समझाऊंगी तो आप दोबरा से स्लाइड कर पेडिए का इसका पर वर्यां तो तो आपको ब्रेंग करना है कहां पर क्या गलती नहीं करना है और जो measurement नीचे का जो part ने इसको कैसे निकालना है यह भी मैं आपको सम्झा दोगी तो इनीचे का जो यह पाढ़ना निकालने का एक formula होता है formula क्या होता है जितना आपकी full burst होगा जैसे इसमेया full burst है 43 तो जितना full burst होगा ना आपके लिए कोई मुश्किल काम नहीं है इसलिए दोस्तों देख लेते हैं किस देख लेते हैं नमस्ते दोस्तों मैं हो सब्सक्राइब सबसे पहला में मैं एक डिया थािवाइब करना है तो भास कटना है इसमेश नहीं ही अभी शोल्स नहीं हब आपको अपने अन्य को लेना है तो देखिए यहां पर 40 है आपट चेस्ट का फॉर्थ भाग है यहां पर 10 तो 10 से पहरा मैंने निशना यहां पर लगा लिया इसके साथ मुझे लेना है देखिए मैंने पर 26 का रख दिया अब टोटाल जितना अपट चेस्ट है उससे हापीस भटा के कमर के लिए रख देना है इतरे से लेने से क्या होते है अलग से मेजरमेंट लेने का कोई भी जुरूरी नहीं होता है तो यहां पर मैंने सीधा लगा लिया अब यह जो अन्हुल का निशाना है ना यह अन्हुल का निशाना किस्तरेक्षी देना है आγ clean का निशाना देने से पहले अमेशा ध्यान में राखेगा जितना आपके टूटल आपट चेस्ट शेस्ट है मिला है चोथा भास मिला ना उससे हापिस अंदर आ जाना है यहां से मेजर्मेंट करके हापिस आपको अंदर के तरफ आजाना है आप इस अंदर आने के बाद यहां से आपको अर्भूल की गुलाई देना ही, वान इस अंदर आ जाओ, यह चाहू तो आइडिया से भी कर सकते हैं, यह मैजरमेट देने का जुरूरी नहीं होता है, फिर भी आप लोगो को इसी होगा जिसके करन में यहां पर जो हाप इस हें इसके हिसाब से इहां पर कितना हुआ है, लगबग वान इसे 300 जादा है, इसको ध्यान में रखते हुए, अभी इसको मिलाना है, देखि के साथ, ऐसे इसको मिला दो, ऐसे देने से बैक से अंदर का जितना भी फेवरीक हैं, यह कार्टिक हो जाता है, और बैक से पीटिं है आप टूइं से एक सुट कम रगतो जब बैक से डोरी नहीं होगा ना उस टेम पर इस देने से अच्छा होता है शोल्डर गिरने का चांस बहुत ही कम होता है और उनको बैक से टैनन हापी चाहिए तो टैनन हापी से पहले हैं पर निशना लगा जो अभी चोड़ाई में देखिए हो गया है इस पर हलका सा डाउन कर दो एक देर सुट ऐसे तिर्शा करके डाउन कर देना है तब देखिए कि आपका शोल्डर कितना अच्छा चिपका हुआ होता है अभी टक्स के लिए यहां से निशना लगा दो सिक्स इंस पर लग दो कोई दिकत नहीं और उपर कर लो स्लिप्स का चोड़ा देखिए नानिन से दूसुट ज्यादा है इससे भी थोड़ा ज्यादा है तो मैं तीन सुट लग देती हूँ नानिन से तीन सुट ज्यादा मिला है इसके साथ हमें और भी ओन इस प्लास करना है तो टैनिन से मुझे तीन सुट ज्यादा लेना ही स्लि पर्फेट अभी बैक पाट की हिसाब से पहरे निशाना लगा दो इसको हटा लेना है निशाना को बराबर मिलाना है पहले या से पर जो शिलाई के लिए जो एक्स्ट्रा है ना बाद में राखूंगा भी कुछ भी नहीं करना है प्रॉंट पर उनको 7.5 चाहिए तो 7.5 इस्पिनेशना लगा देती हूँ इस पर हमें 20 रखना है प्रॉंट सैट पर अभी इसका गुलाई देना है प्रॉंट के लिए आप अपनी हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हो फोल्डर से हमें बास्ट प्रॉंट लेना है इसमें अभी आपको बास्ट प्रॉंट बरबर तरीके से लेना है उनकी जितिना हाइट है उसी हिसाब से बास्ट प्रॉंट यहाँ पर मिनिमाम 11 इंसे दूसुत कम लेना है उन्हें बास्ट प्रॉंट के मेजर में नहीं दिया फिर वी जो हाइट उन्हें मेंचन किया उसी हिसाब से आपको मिनिमाम 11 इंसे दूसुत कम लेना है नेता आपका बास्पर उपर की तरफ उठ जाएगा, फिटिंग्स अच्छा नहीं होगा. इसको पहले सिधा करना है. अभी जितना आपके आपड चेस्ट है, 40 आपका आपड चेस्ट है, उसको 10 से डिवाइट करना है, 10 से डिवाइट करना से ये 4-1 आता है. अभी पहले यहा से लेना है जिखना मिलता है उससे 1s मैंनस कर देना है आभी मिला है न सेबनिंस इसको मिजन निकल लेना है हो गया अभी काई它 इसके साथ मिला पर नहीं वहाँ से पहले दिएक हेक हमेसरा तुम unle AI नहीं लेकिन इसमें लगफ दाइन से पूरा सा कम होआ है को दिकता नहीं हो जाए है तो इसमें मिल गया है अभी नीचे कितना लेना है यह लेते टारा हूं यह गलती आपको नहीं करना है इसमें आपको बराबर तरीके से रखना ही नहीं तो आपका यहां पर measurement गरबर होगा जितना आपकी फूलबास्ट है फूलबास्ट यहां पर 43 है तो इसको 13 से divide करना है अगर आपको measurement करना नहीं आता है उस तहब एक mobile लेना है अलग से mobile पर आप यहां पर measurement कर लिजेगा तो लगबुक यहां पर कितना होता है, 3.30 यहां पर होता है, तो नीचे देखिए आपको measurement लेना है, 3 से 3 सू जाधा यहां पर रख दो, हो जाएगा, जो सिलाई के लिए extra चाहिए ना, वो हमें बाद में लेना है, अभी इसमें कुछ भी नहीं करना है, इसको सीधा नीचे ले क्याना है, हो गया, इस सेट पर आप पॉने 12 रख दो, और इसमें आप हाफिस रख दो, इसको यह दुनों पॉइंट को मिलाना है, तक्स के लिए जो चाहिए ना, बद में लगा दूगी, अभी मैं ऐसे यहां पर रख दूगी, तक्स अभी नहीं लगाऊंगी, अभी जो पाटे यह कितना लेना है, इसको सीथा नेचे लेके आना है, चाहो तो ऐसे भी मिला सकतो, लेकिन हलका एक्स्ट्रा होने साथ अच्छा होता है, इसको तिर्चा कर दो, जितना भी नीचे एक्स्ट्रा होगा ना, बाद में मैं काट कर लूगी, अभी मैं ऐसे यह दूगी, अभी नीचे का बैल लेना है, बैल आपको और एंड हापिस रखो, अभी बैल के लिए देखिए हां से लेना है, हो गया, और इसमें कुछ भी नहीं करना है, इसमें हालका तिर्शा कर देना है, हो गया, बैल के लिए और कुछ भी नहीं करना है, मैंजरमेंट लेने का और कोई जरूरी नहीं है, यहां पर हो गया है, अभी काट कर लो. देखिए, बॉलतियां पर हो गया है, यहां पर देख्यू, आप कुछ भी नहीं करना है, जैसे हैं, बिल्कुला फेरिक, बे काट इऑ लेने का कोई पुझरवरी नहीं हैं, लेकिन अच्छाए आपको क्या करना, इसको त OFF लेना है, सबसे पहले आपको outro लेना है, देखिए, ये भी सिधा होता है, ये भी सिधा होता है, लेकिन आपको इस तरीकिसे इसको उरेब करना होता है, तो उरेब के लिए देखे इसको क्या करना है, आपको इसी रखना है, पहरे जो पॉइंट है न इसको मिला दो, पॉइंट मिला दो, जो बाष्ट पेंट इसको भी मिला दो, ह सबस्क्राइब विद करें ळूरुट मेंच सब्सक्राइब इसमें हलका सा extra लेना है, ज्यादा नहीं लेना है देखिए यहां पर हो गया है अब यहां पर क्या करना है? 1 and half इस extra लग दे कोई भी size का हो, 1 and half इस आप extra लग दे अब इस point को भी इसके साथ मिला दे देखिए यहां पर हो गया है अब इसको हटा देना है अटाने के बाद ये जो बाश्ट पहिन था ना पहले इसको मिला दो अब इसमें टाक्स के लिए देना है 3.5 इस टोटाल रग दो 3.5 को इस तरीके से फोल कर दो वोरा उपर की साथ से हमें निशना देना है अब इसके साथ इसको मिला दो इस में बेदे किसी लाइ मार्जन के लिए इसमें आभी हमें काट करना है इसमें काटिंग नहीं करना है तो ये भी कॉम्पिट हो किया है और कुछ भी नहीं करना है झाल झाल यह पहले मैंने काट किया था और यह बाद में काट किया अब इसलिए फैबरी पे काटिंग कर लेते हैं अब देखिए जितना भी एक्स्ट्रा वगरा लेना है पूरा मैंने यहां पे ले लिया और कुछ भी नहीं करना है अभी सिर्फ मैं इसको उरेब राखूंगी देखिए यह सीधा यह भी है सीधा हमें ऐसे या ऐसे उरेब करना जहां पर लंबा होता है विल्कुल वैसे हमें लेना है तो उरत करने के लिए हमें इसको इस्तरी किसे रखना है देखिए अब इसको काट कर लेते हूं किर्फ आप लोगो अच्छे करी से संधने के लिए मैंने इसको पैपार पे काटिंग किया नहीं तो डाइरेक्ट में इस पेब्लिक पे इसको काटिंग कर लेता अब इसको निशाना देके रखना है जहां पर यह बाश्पोइंट है तब इसी होगा तब क्या होगा सिलाई करते टाइन मुझे कोई भी दिक्कत नहीं होगा कहां पर वाश्पोइंट था इतना तक हमें सिलाई करना है मैंने इसको पहले पैपार पे काटिंग क्यों किया क्योंकि देखिए हमें फेब्लिक कम है और सिल्स का लंबाई वे थोड़ा उनको जाता चाहिए जिसके करन मैंने इसको पहले पैपार पे काटिंग आ लिया तब क्या होता है फेब्लिक कम लगता है किसी पी जगर पर अब से काटिंग कर सकते हों अभी ये दो पाट रहे कि पहले की स्काट को काटिंग करना है अभाट कि अभाट अब देखें, उनको slips का लंबाई 16 चाहिए, तो इसके साथ हमें 1 is extra लेना है 70, लेकिन इस फेबरी कम है, तो मुझे थुरा सा लंबाई इसको कम करना है, लेकिन मैं आपकी हिशा से पहले measurement दिखा देते हूँ, देखें, 70 में निशाना देना है, इसको पहले बराबर मिला दो, मिलाने के बाद slips का यहाँ पे चोड़ाई लेना है, तो slips का चोड़ाई यहाँ पे टैनेंचे तीन चूट जादा लेना है, अब यहाँ से आपको 5 weeks नीचे डाउन करना है, देखें, 5 weeks नीचे आने के बाद इसको तिर्षा करके नॉर्माल जैसे होता है ना, विल्कुल वैस से आपको इसके साथ मिलाना है, 20 अंदर लेलो, फिर इसमें शेफ लगालो, जब इस तरीके से हो गया है, अब इसमें हमें अलग से फेब्रिक जयन करना होगा, इसमें एक्सा जयन देना है, और नीचे की तरब कोई एक्सा जयन देने का जुरूरी नहीं, ऐसे आप इसको का करना करके काटूंगी, फेब्रिक कम है, नहीं तो नीचे का बैल मुझे नहीं मिलेगा, तूटल में इसको 16 रखूंगी, इस पर से में कोई स्लिप्स का चोड़ाई नहीं रखूंगी, बाद में दूंगी, सिर्फ इसमें लगना है, और नीचे आपको जुरूरी नहीं है, और फ्रॉन के लिए आपको जुरूर शेफ देना है, ध्यार में राखेएगा, फ्रॉन आर्मों के शेफ हमेशा देना है, इसमें काट लागे रख देना है, अभी जो फेब्रिक यहां पे बच्चा हुआ है इसी फेब्रिक से हमें बेल काट करना है, बेल्ट हमें अभी यहां पे अलग-अलग काटना है, जब भी फेब्रिक कम होता है न उस टेम पर आपको इस तरीक से लेना है देखो, कितना एजी लिए हां पे निकल गया है देखिए, पूरा काटिंग यहां पे कम्प्लिट हो गया है दोस्तों मुझे उम्मी ते किस तरीक से ब्लाउस काटिंग करना है, आपको समझ में आया होगा और सिलाई कैसे करना है, इसका वीडियो आपको मिल जाएगा नेक्स्टे और डिस्क्रिप्शन पे आपको एक लिंक देदूगी, उस हिसाब से भी आपसी लाइक कर सकते हो, बाकी यहां पे कोई भी डाउट डागा रहता है, कमेंड में जरूर लिक्टर में जोबरा आपको समझाने की कोशिश करूँगे, पसंद नहीं कोई लाइक कमेंड जरूर क